शमी के ब्रक्ष की पत्ति जैसे ये बेलपत्र होता है शिव को और गणेश को बेलपत्र शमी पत्र समर्पित होता है आपको कथा में बंडन किया था 33 कोटी देवताओं को भले बेलपत्र नहीं चड़ेगा पर 33 कोटी देवताओं को शमी पत्र चड़ता है और उसमें एक गणेजी महाराज और एक बाबा भोले नार इन दोनों को शमी समर्पित होता है शमी पत्र समर्पित होता है महाराज तथा में पहले भी वर्णन किया आज फिर आपको ये शिविलिंग है समझ लेना बहुत अच्छे से है जो आपको करना है रिद्धी सिद्धी पाने के लिए समपदा को बढ़ाने के लिए ये शिविलिंग है ठीक है ये गोल जला धारी है ये चरण से जल नीचे गिरता है शंकर जी का पूरा परिवार शिविलिंग के आसपास में है शंकर जी की पाँच लड़कियां जो उपर से जल नीचे गिरा रही है जया, बिशहरा, शामरीबारी, दोतली और देव ये शंकर जी की पाँच लड़कियां जिनका नाम लेकर सोने से रत्री में नीद अच्छी आती है एक एक बून जो उपर से गिरा रही है ये शिव की पाच बेटी जहां से जल नीचे गिरता है शिवलिंग का जो जल नीचे जाता है उसके राइट भाग में गणेजी का स्थान लेप्ट भाग में कार्ती के का स्थान बीच में संकर जी चोटी लड़की अशुक सुन्दरी का स्थान शिव महापुरान की कठा करती है और गणेज चरीत्र पंश्रमन कर रहे हैं और कल से चतुर्थ ही लग रही है जिसके घर में संपदा की कमी पड़ती हो बिमारियां ज्यादा फेल रही हो बहुत कश्ट हो महाराज बहुत ज्यादा दुखी हो महाराज कोई काम नहीं बन रहा बहुत तकलीफ में हो तो शमी पत्र शमी की पत्ति जहां गणेजी का स्थान है वहां पर पांच शमी पत्र पांच समर्पित करें और संकर जी के उपर तीन शमी पत्र समर्पित करें बहुत ध्यान देना पांच शमी पत्र जहां गणेजी का स्थान है शिवलिंग म में वहां समर्पित करें तीन शमीपत्र शिवलिंग के उपर समर्पित करें एक शमीपत्र शंकर जी की चोखट पर लेफ्ट भाग में जाते समय आपका उल्टा हाथ जब मंदिर से निकलो तो उल्टे हाथ पर लेफ्ट भाग में शंकर जी की चोखट पर समर्पित करें एक श बहार की और जहां समी पत्र रखा है उसके ठीक साइड में एक घी का दिया लगा देजिए केवल गणेश चतुर्थी से लेकर अनंत चतुर्दशी तक गणेश पुराण कती है भगवान गणेश जी का मौर्द्वज का मयूर्द्वज गणेश का नाम लेकर जो ये दीप शमी पत्र चड़ा देता है उसके घर से कभी रिद्धी सिद्धी नहीं जाती बेभव प्रतिष्था नहीं जाती है करकर देखना अगले साल तक आपका ब्यपार कितना चलता है हमको बताना जरूरी करके देखो एगवान गणेश पुरान का शिव महापुरान का ये प्रसंग करिए जीवन में उतारी है चतुर्थी से लेकर रनन चतुदशी तक गणेश जी का म वह टेंप्रेरी ये दस दिन के लिए कर दिया फिर बापी दिसर्जन कर दिया पर जहां शंकर मंदिर में बेट गए शिवलिंग इस्थापित हो गया महाँ ना जाने कितने समय से शंकर की अरागना हो रही है वहां गणेशी सदा विराजमान है और देखो यह दस दिन में अगर आपने शमीव पत्र बिल्कुल मन से समर्पित करा है ना तो मेरा विश्वास कहता है शिव महापुरान का मेरे बावा विश्वनात की कृपा कहती है मेरा मन कहता है दस दिन के अंदर आप शमी चड़ाएंगे ना तो कुछ ना कुछ अच्छी ख़बर जरूर मिलेगी यह पकाद